नमस्कार, school Vidyarthi इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है Sonali Jadhav. School Vidyarthi ये चैनल हमने खास करके school गोइंग स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स के लिए बनाया गया है ताकि उनको पढ़ने में थोड़ी हेल्प हो जाए। सो लेट्स गो. आज हम देखने वाले हैं सब्जेक्ट marathi स्टैंडर्ड 10th, ईयर है 2020 और बोर्ड है maharashtra board. चैप्टर नंबर 14। इसके पहले जितने भी चैप्टर्स और poem है वो हमारी हो चुकी है और हम उसके वीडियो आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में, ठीक है। सो खरा नागरिक मतलब जो रियल वाला जो सी, अ, सिट, सिटी का सिटीज़न होता है उसके बारे में ये चैप्टर है कि असलियत में नागरिक किसो, किसे कहा जाता है। सो इसके, इस चैप्टर के लेखक है सुहास बारटक्के। इनका जन्म हुआ है एकोणीसशे पंचावन मतलब 1955 में। प्रसिद्ध लेखक पत्रकार है वो। वडापाव, कोकणातल्या आडवाटा, कोकणातील देवालये, कोकण निसर्गयाग, साद मयुराची इत्यादि पुस्तकें प्रसिद्ध, मतलब ये सब उन्होंने किताबें लिखी है। किशोर लोकनाट्य, भटकंती, वसंत या मासिकांमधून विपुल लेखन, ये उन्होंने मासिक लिखे हैं। मासिक मतलब मैगजीन लिखे हैं। उत्कृष्ट बाल साहित्य पुरस्कार प्राप्त, मतलब उनको बाल साहित्य पुरस्कार मिला है। अभी ये चैप्टर किस बारे में है? प्रस्तुत पाठात लेखकाने शालेय विषय अभ्यासताना ते फक्त अभ्यासायचे नसून त्यातील मूल्ये आचरणात आणायचे असतात हे निरंजनाच्या व्यक्तिरेखेतून स्पष्ट केले आहे। ये चैप्टर में एक निरंजन नाम के लड़के की स्टोरी है और वो लड़का हमें क्या सिखाता है कि शालेय विषय, विषय मतलब school में जो आपके सब्जेक्ट होते हैं वो सिर्फ पढ़ने के लिए ही नहीं पढ़ना है, तो उनमें जो बातें जो, अ, क्या जो अच्छी चीज़ें बताई जाती है वो आचरणात, आचरण मतलब क्या, हमारे लाइफ में वो सब चीज़ें अप्लाई करनी बहुत ज़रूरी होती है। निरंजन ने दाखवलेले प्रसंगावधान उल्लेखनीय आहे। मतलब इस चैप्टर में निरंजन नाम के जो लड़के ने, अ, एक्टिविटी की है, एक कृति की है, वो कितनी उल्लेखनीय मतलब बहुत ही क्या है, इम्पॉर्टेंट है। प्रसंगावधान का मतलब होता है, अ, बराबर टाइम पे बराबर डिसीजन ले लेना, ठीक है। सो शुरुआत करते हैं। अ, पहले ही बता देती हूँ कि चैप्टर बड़ा है, इसके लिए दो वीडियो में होगा, पार्ट 1 और पार्ट 2। निरंजन आज भल्या पहाटेच उठून अभ्यासाला बसला होता। मतलब निरंजन आज बहुत सुबह सुबह उठा था और पढ़ाई करने के लिए बैठा था। आज शेवटचा नागरिक शास्त्राचा पेपर होता। आज उसका लास्ट नागरिक शास्त्र मतलब सिविक्स का पेपर था।
तो झाला की संपलीच परीक्षा। अगर वो हो गया आज तो फिर एग्ज़ाम ओवर, एग्ज़ाम ख़त्म होने वाली थी। इतिहास, भूगोल आणि नागरिकशास्त्र मतलब हिस्ट्री, जोग्राफी और सिविक्स तिन्ही विषयांचा केवढा अभ्यास करावा लागतो। मतलब ये तीन सब्जेक्ट का कितना पढ़ाई करना पड़ता है। त्यात हे नागरिकशास्त्र जरा अवघडच। और उसमें भी ये जो सिविक्स सब्जेक्ट है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट ही रहता है। सेकंड पैराग्राफ। पहाटेची सकाळची वेळ अभ्यासाला योग्य असते। मतलब सुबह सुबह का जो मॉर्निंग का टाइम होता है वो पढ़ाई करने के लिए बहुत ही अच्छा टाइम रहता है। हा भडसावळे गुरुजींनी दिलेला सल्ला अगदी योग्य होता। ये जो सजेशन था वो उनके एक भडसावळे नाम जो टीचर है तो उन टीचर ने ये सजेशन दिया था और वो बहुत ही करेक्ट सजेशन था कि सुबह सुबह अच्छा पढ़ाई होता है। सकाळच्या टवटवीत आणि प्रसन्न वातावरणात अभ्यास खूप छान होतो। मतलब सुबह सुबह जो फ्रेशनेस होती है, ओके, जो चार्मफुल इन्वायरमेंट होता है तो उसमें बहुत ही अच्छी तरीके से अभ्यास मतलब स्टडी होती है। शरीर शरीरही पुरेशा विश्रांतीमुळे ताजंतवानं बनलेलं असतं। मतलब अच्छी खासी नींद लेने के बाद जब आप सुबह उठते हैं तो बॉडी ने भी इनफ रेस्ट ली होती है, इसके लिए आपको फ्रेश महसूस होता है। प्रसन्न वातावरणामुळे मनही अभ्यासात चटकन लागू शकतं। मतलब आ, जो वातावरण होता है सुबह का वो बहुत ही प्रसन्न होता है, बहुत ही हैप्पी होता है, ओके। तो उस टाइम में, उस इन्वायरमेंट में आपका पढ़ाई में मन भी बहुत ही जल्दी लग जाता है। हवेत सुखद गारवा असतो। मतलब हवा भी ठंडा, हवे हवा भी कैसी होती है सुबह की, बहुत ही ठंडी होती है। गारवा मतलब वही ठंड ठंडपन महसूस होता है। दुरून एखादी भूपाळी किंवा रेडिओवरचं आवडतं भक्तिगीत ऐकू येत असतं। सुबह सुबह आप जब भी उठते हैं तो आपको किसी ना किसी के घर पे रेडियो या फिर रेडियो पर भगवान के गाने, भजन, कीर्तन, आरती ऐसे सुनाई देता है। ओके, भूपाळी ये क्या होता है, एक संगीत का राग है भूपाळी, तो वो कभी-कभी आपको सुनाई देता है कुछ घरों में। भक्तिगीत मतलब भगवान के गीत सुनाई देते हैं। ते नसेल तर पक्ष्यांचं सुमधुर संगीत साथीला असतं। अगर किसी का रेडियो और गाने की आवाज़ नहीं भी आए तो पंछियों की आवाज़ और उनका सुमधुर संगीत जो होता है, पंछियों का चहचहाट, तो वो आपके साथ रहता ही है। अशा आल्हाददायक वातावरणात संस्कृतचा एखादा श्लोक चटकन पाठ होतो। और ऐसे अगर इन्वायरमेंट में, आल्हाददायक मतलब ऐसे चीयरफुल इन्वायरमेंट में अगर आप होते हो सुबह, तो संस्कृत जैसी जो टफ लैंग्वेज है तो उसका भी श्लोक जो होता है वो आपका इजीली, चटकन मतलब इजीली, फास्टली, क्या फास्ट आपका याद हो जाता है।
एरवी न कळलेलं गणित चटकन कळतं। मतलब कभी ना समझा हुआ मैथ्स का सम आपको समझ में आता है फटाक से, क्योंकि आपका माइंड फ्रेश होता है। त्याची रीतही लक्षात राहते। रीत मतलब टेक्निक, उसकी टेक्निक भी आपको याद में रहती है। हा निरंजनचा अनुभव। और ये निरंजन का अनुभव था सुबह उठने से के वजह से उसने ये अनुभव किया था, सब चीज़ें ओके, एक्सपीरियंस किया था खुद से। त्यामुळे भडसावळे गुरुजींचा हा सल्ला त्याला मोलाचा वाटे। और इसीलिए निरंजन को ये लगता था कि जो भडसावळे गुरुजी ने हमें एडवाइस दी थी सुबह उठ के पढ़ाई करने में, वो एकदम क्या है, बराबर है। निरंजनची गुरुजींवर अपार श्रद्धा होती। निरंजन जो नाम का लड़का है वो अपने गुरु को बहुत मानता था, गुरु के ऊपर उसकी बहुत श्रद्धा थी। गुरु मतलब क्या, हमारे टीचर्स। तसं गुरुजींचंही निरंजनवर खूप प्रेम होतं। और जो टीचर्स थे तो उनका टीचर्स का भी इस निरंजन पे बहुत ही क्या था, प्यार था। तो त्यांचा लाडका विद्यार्थी होता। निरंजन ये सभी शिक्षकों का बहुत ही लाडला विद्यार्थी था, कारण तो अतिशय प्रामाणिकपणे काम करायचा आणि अभ्यासही, क्योंकि वो बहुत ऑनेस्ट था, ओके, ईमानदार था। प्रामाणिक मतलब बहुत ही ईमानदार था उसके काम में और उसके स्टडी में। या जगात त्याचं असं कुणीच नव्हतं। मतलब इस पूरे जग में, वर्ल्ड में उसका सगा ऐसा कोई नहीं था। दूर दूरच्या नात्यातल्या एका मावशीच्या घरी चिपळूण शहरालगतच्या एका उपनगरात तो राहायचा। मतलब बहुत दूर दूर की उसकी एक मौसी थी, ओके, तो उस मौसी के घर पे वो रहता था। और वो घर कहाँ था, चिपळूण एक नाम का सिटी है, ओके, जो रत्नागिरी में आती है, ओके। सो उस सिटी के जो बाहर उसके सिटी के पास ही एक उपनगर मतलब एक सब सिटी थी, ओके, जिसको हम लोग बोल नगर, ओके, और स्मॉल टाउन था, तो वहाँ पे ये रहता था। मतलब उसके माँ पिताजी नहीं थे और बहुत दूर दूर के कहाँ पे रिश्तेदार में से एक मौसी थी, वो उसको संभाल रही थी। गावापासून दूर डोंगराच्या पायथ्याशी हे मावशीचं घर होतं। और ये मौसी का घर कहाँ था, गांव से बहुत दूर एक पहाड़ था, डोंगर यानी कि पहाड़, तो पहाड़ के नीचे, पायथ्याशी का मतलब होता है पहाड़ के नीचे उस मौसी का घर था। आई वडील लहानपणीच वारले। मतलब जो <coughs> उसके माँ पिताजी थे निरंजन के, वो बचपन में ही गुजर गए थे। काही दिवस मामाने सांभाळ केला। मतलब कुछ दिन माँ डैडी का गुजर जाने के बाद कुछ दिन उसके मामा लोगों ने उसको संभाला आणि मग कामासाठी म्हणून चिपळूणला आणलं। और उसके बाद में उसके मामा जो लोग थे, ओके, सो उन्होंने उसको काम कराने के लिए, काम करने के लिए चिपळूण इस सिटी में उन्होंने उसको लाया था।
या मावशीकडे आणून सोडलं आणि तोही मुंबईला निघून गेला तो कायमचाच। और फिर इस मौसी, ये रिलेटिव्स थी कहाँ की दूर की, तो इस मौसी के घर पे उसे छोड़ा और वो मुंबई में काम करने के लिए चला गया, तो वापस कभी आया ही नहीं उसको लेने के लिए। जाताना मोलाचा सल्ला मात्र देऊन गेला। मतलब जब वो मुंबई निकल रहा था, उसका जो मामा था वो, ओके, मामा यानी कौन, आपके मम्मी का भाई जो होता है वो आपका मामा होता है, ओके। सो जाताना मोलाचा सल्ला मात्र देऊन गेला, मतलब जाने के टाइम उसने बहुत इम्पॉर्टंट ऐसी क्या दी, मोलाचा सल्ला मतलब इम्पॉर्टंट एडवाइस उसको दी निरंजन को। रडत बसू नको, मतलब रोते मत रहना। शेण गोठा वगैरे जी पडतील ती सारी कामं कर। मतलब शेण मतलब गोबर। आपको पता है गांव में सब गोबर को बहुत इम्पॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि जब चूल्हा जलता है तो जो ड्राई गोबर होता है वो एज अ फ्यूल, ईंधन के जैसे उसका यूज़ किया जाता है, ओके। तो उसके मामा ने बोला कि गोबर उठा तू, गोबर कलेक्ट करके ला मासी के लिए। गोठा, गोठा मतलब क्या, शेड होता है जहाँ पे गाय और भैंसों को रखा जाता है। तो अगर वो साफ़ करने को तुझे काम दिया जाए, मौसी ने अगर दिया तो वो भी तू खुद कर। पडतील ती सारी कामं कर, मतलब तुझको जो भी काम दिया जाएगा वो काम तू कर। मावशी देईल ते खा, मतलब मौसी जो भी देगी अच्छा बुरा वो तू खा ले आणि इथंच राहा, और तुझे इधर ही रहना है कुछ भी करके। मावशी तुला शाळेतही घालणार आहे, और ये मौसी जो है वो तुझे school में भी डालने वाली है। ऐसे बात समझा के उसका मामा उसको उस मौसी के घर पे छोड़ के चला गया। मामा गेला तो पुन्हा परतला नाही, मात्र लहानगा निरंजन मावशीच्या घरी प्रामाणिकपणे काम करायचा। मतलब उसका मामा चला गया तो वो कभी फिर से वापस आया ही नहीं, पर जो छोटा निरंजन था वो उसके वो मौसी के घर पे बहुत ही ईमानदारी से काम करता था। घरातल्या सर्वांशी त्याने जमवून घेतलं, मतलब घर में जो लोग थे उनके साथ उसका अच्छे से बॉन्डिंग हो गया आणि शाळेत नाव दाखल केलं। और जैसे कि मामा ने कहा था तो मौसी ने उसका school में दाखला भी करा दिया। मावशीची परिस्थिती यथातथाच असल्याने निरंजन वार लावून जेवायचा। सो जो उसकी मौसी थी वो भी कोई रिच नहीं थी, वो भी गरीब ही थी, ओके। परिस्थिति यथातथाच का meaning मतलब उसकी भी जो परिस्थिति थी, सिचुएशन थी, वो कुछ खास नहीं थी। और इसके लिए निरंजन वार लावून जेवायचा, और इसके लिए निरंजन को खाने के लिए डेज लगाना पड़ता था। अभी ये चीज़ क्या होती है वो आपको आगे समझ में आएगी कि खाने के लिए डेज ये कॉन्सेप्ट क्या होती है। पहिल्याच वर्षी त्याची अभ्यासातली प्रगती पाहून भडसावळे गुरुजींनी त्याला थोरा मोठ्यांच्या घरी वार लावून दिले। मतलब जब उसको school में डाला गया तो पहले ही ईयर में जो भडसावळे गुरुजी थे, ओके, उसके जो टीचर थे भडसावळे नाम के, तो उन्होंने देखा कि ये बच्चा पढ़ने में बहुत ही अच्छा है, ओके, उसकी प्रगति, अभ्यासातली प्रगति मतलब स्टडी में उसका प्रोग्रेस बहुत अच्छा था, तो इसलिए देखिए, गांव, गांव वाले जो जगह होती है वहाँ पे टीचर्स को बहुत ही रिस्पेक्ट दिया जाता है पूरे गांव में। तो ये जो भडसावळे गुरुजी है वो बहुत आ, मतलब बड़े बड़े लोगों को, गांव के जो लोग रिच लोग थे उनको जानते थे। ओके, तो उनका टीचर का कहना मोस्ट ऑफ सभी गांव वाले मानते थे, उनको रिस्पेक्ट देते थे। तो ये जो भडसावळे गुरुजी है वो निरंजन को वहाँ के जो बड़े बड़े लोग हैं, रिच लोग हैं, तो उनके घर पे वो लेके जाते थे और हर एक इंसान के घर पे एक डे रखा जाता था। उस डे में ये जो निरंजन है वो खाने के लिए, दोपहर के खाने के लिए वहाँ पे जाता था। ओके, तो उसको बोलते हैं डेज लगाना। ओके, खाने के लिए पर्टिकुलर ए पर्सन के पास मंडे को जाना है, बी पर्सन के पास ट्यूसडे को जाना है, ऐसे उसके दस मतलब सात लोग थे, तो सात लोगों में एक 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 दिन वो दोपहर के खाने के लिए सिर्फ वहाँ पे जाता था। और ये अरेंजमेंट उसके मतलब उन उसके टीचर ने की थी खास उस बच्चे के लिए, क्योंकि मौसी के घर पे इतना नहीं था पैसा कि वो उसे ऐसे ही पाले, क्योंकि वो भी छोटा था तो काम तो नहीं कर सकता था बाहर जाके कि कमाए। ओके, तो उसके टीचर ने उसके लिए उसकी स्टडी की प्रोग्रेस देखे इतना सारा काम, मतलब इतना हेल्प उसको किया था। दररोज एकाच्या घरी दुपारी निरंजन पाहुणा म्हणून जेवायला जायचा, मग तिथून शाळेत। मतलब हर रोज़ उन जैसे कि शेड्यूल था उसके हिसाब से एक के घर पे वो जाता था खाना खाने के लिए और उधर से ही वो school में आता था। संध्याकाळी मात्र मावशीकडे जे काही मिळेल त्यावर राहायचा। और इवनिंग के टाइम पे जो भी उसके मौसी के पास खाना मिलता था वो खा के वो वहाँ पे रहता था, मतलब जो भी होता था। सकाळी लवकर उठून घरातली गोठ्यातली सारी कामं आटपून अभ्यासाला बसायचा। ये जो निरंजन है वो सुबह सुबह उठता था और घर की और जो शेड मतलब जहाँ पे काऊ को रखा जाता है, गाय बैलों को, ओके, तो उस उधर की सभी कामें, जो कामें मतलब उस, उसका जो काम रहता था वो सब निपटाता था। आटपून मतलब निपटाना, तो सब काम वो निपटाता था और स्टडी को बैठ जाता था। गुरुजींवर श्रद्धा ठेवायचा आणि परीक्षेत पहिला नंबर पटकवायचा। मतलब टीचर पे बहुत ट्रस्ट करता था ये लड़का, श्रद्धा मतलब ट्रस्ट करता था और परीक्षेत मतलब एग्जाम में हमेशा पहला नंबर लाता था। त्याच्या वह्या पुस्तकांचा खर्च भडसावळे गुरुजीच करायचे। मतलब उसके जो किताबों का खर्चा रहता था वो भी उसके जो टीचर है जो भडसावळे गुरुजी वही करते थे। गुरुजींनी त्याला सांगितलं की जोपर्यंत तुझा पहिला नंबर आहे तोपर्यंतच मी सारा खर्च करीन आणि वारही लावून देईन। मतलब गुरुजी ने उसको एक स्ट्रिक्टली वार्निंग दिया था कि जब तक तेरा पहला नंबर आएगा एग्ज़ाम में तब तक ही मैं तेरा सब खर्चा करूँगा और तब तक ही मैं तुझे जो मैंने डेज लगा के दिए अलग अलग लोगों के घर पे खाना खाने के लिए दोपहर का, तो वो सिर्फ तब तक जब तक तेरा एग्ज़ाम में पहला नंबर आएगा। उसके बाद अगर तेरा पहला नंबर नहीं आया तो मेरा तेरा कुछ खर्चा भी नहीं करूँगा और खाने के अरेंजमेंट भी नहीं करूँगा।
नाही तर नाही, मतलब नहीं तो मैं कुछ नहीं करूँगा। गुरुजींचं हे वाक्य लक्षात ठेवून निरंजन झटून अभ्यास करायचा। और गुरुजी का, टीचर का वो एक सेंटेंस उसके माइंड में ऐसा बैठ गया था, तो उसके लिए वो खाने के लिए और स्टडी करने के लिए उसको बुक मिले, किताबें मिले, इसके लिए वो क्या करता था, बहुत मेहनत से हर साल पढ़ाई करता था और पहला नंबर लाता था। आज नागरिकशास्त्राचा अभ्यास करत असताना आधीचे सगळे पेपर्स चांगले गेले असल्याने तो मनोमन खुश होता। मतलब आज उसका नागरिक शास्त्र का मतलब सिविक्स का पेपर था, लास्ट पेपर था, और उसके पहले जो भी कुछ पेपर थे उसके, वो उसको सब अच्छे गए थे, इसके लिए वो मन से ही बहुत ही खुश था। नागरिकांची कर्तव्य कोणती? अभी सिविक्स में आपको क्या सिखाया जाता है कि जो नागरिक होता है, जो सिटीज़न होता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उसकी काम कर्तव्य कर्तव्य क्या है समाज के प्रति, भारत देश के प्रति उसका क्या कर्तव्य है। तो वो वही पढ़ रहा था कि नागरिकांची कर्तव्य कोणती, उत्तम नागरिक कुणाला म्हणावे, मतलब सबसे अच्छा सिटीजन किसो किसको कहा जाता है। लोकसभा म्हणजे काय, मतलब what is mean by Lok Sabha. ग्रामपंचायतीचा प्रमुख कोण असतो, ग्राम पंचायत का जो मेन पर्सन होता है वो कौन होता है। साऱ्या प्रश्नांची उत्तरे त्याला धडाधड येत होती, मतलब सभी क्वेश्चनों के आंसर उसको फटाफट से आते थे। अभ्यास करता करता किती वेळ लोटला कुणास ठाऊक, मतलब स्टडी करते करते कितना टाइम चला गया वो किसे पता। निरंजन ताडकन उठून उभा राहिला, मतलब निरंजन फटाक से उठ गया। नऊ वाजून गेले होते, मतलब ना नौ बज के गए थे सुबह के। साडे दहाची परीक्षा, मतलब टेन थर्टी का उसका क्या था, एग्ज़ाम था। त्याआधी देशमुखांकडे जायचे होते, और उसके पहले भी उसको देशमुख नाम के एक पर्सन के पास जाना था, क्योंकि खाने के लिए, ओके, दोपहर का जो मॉर्निंग का जो होता है उसका वो खाने के लिए। केवढं तरी लांब चालायचं होतं, मतलब बहुत चलना था। भराभर आवरून तो निघाला, मतलब डेढ़ घंटे में ये सब उसको मैनेज करना था। सो फटाफट उसने क्या किया, सब निपटा लिया और वो घर से निकल गया। मावशीचं घर गावाबाहेर डोंगरा पायथ्याशी, डो डोंगर पायथ्याशी, मतलब उसके जो मौसी का घर था वो गांव से बहुत बाहर था और एक पहाड़ के नीचे था। मध्ये एक नदीही लागायची, मतलब बाहर आने के लिए, उस गांव के बाहर आने के लिए बीच में एक नदी भी लगती थी, तो वो नदी क्रॉस करना पड़ता था उसको। पूर्वी ही नदी पाण्यात उतरून चालत चालत पार करायला लागायची, मतलब पहले ये जो नदी है वो मतलब ये नदी में उतर के उसको पार करना पड़ता था। परंतु आता कोकण रेल्वे आल्याने रेल्वेचा छान पूल नदीवर तयार झाला आहे। पर अभी वहाँ से कोकण रेलवे चालू हो गई है, कोकण की एक ट्रेन चालू हो गई है, तो वहाँ पे एक रेलवे का छान, छान मतलब बहुत ही अच्छा ब्रिज उस नदी पे बांधा गया है। पुलाच्या एका बाजूने लोकांसाठी पायवाटही ठेवली होती, और पुल के ही बाजू में एक छोटी सा छोटा सा एक रास्ता भी रखा था, पायवाट मतलब छोटा रास्ता रखा था, नैरो लेन, तो वहाँ से लोग आ जा सके।
या पुलामुळं आता जाणं येणं सोपं झालं होतं। मतलब इस पुल के वजह से, इस ब्रिज के वजह से जाना आना बहुत ही easy हो गया था। निरंजन अभ्यासाची मनातल्या मनात उजळणी करत झपाझप चालत होता। मतलब निरंजन उसका, उसने जो पढ़ा है तो उसका मन मन ही मन रिवीजन कर रहा था। उजळणी का मतलब होता है रिवीजन कर रहा था और वो फटाफट चल भी रहा था। वाटेत त्याला भला मोठा दगड पडलेला दिसला। मतलब रास्ते में उसको एक बड़ा बहुत पत्थर दिखाई दिया। कुणीतरी कामासाठी घेतला असेल आणि पुन्हा तसाच ठेवून दिला असेल। मतलब किसी ने तो काम के लिए उस पत्थर को लिया होगा और वैसा ही रखा होगा। निरंजन ने तो दगड उचलून बाजूला ठेवला। निरंजन ने वो पत्थर उठाया और दूसरी मतलब एक साइड पे रख दिया ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो सके उस पत्थर के वजह से। त्याला लोकांच्या या बेफिकीर प्रवृत्तीचा भयंकर राग येई। मतलब उसको लोग ऐसे बेफिक्र, बेफिक्र मतलब बिंदास किसी चीज़ को अपना काम होने के बाद उधर ही छोड़ के चले जाते हैं, ऐसा सोचते नहीं है कि नहीं दूसरों को उस चीज़ का प्रॉब्लम होगा या फिर हम हमने जहाँ से वो चीज़ ली है वहाँ पे उसको रखना है। तो लोगों का ये जो बिंदासपन है वो उसको बहुत ही गुस्सा आता था। ये चीज़ लोगों की उसको बहुत ही अच्छी नहीं लगती थी। तुम्ही विसरलात पण दुसरा ठेचकाळून जीवाला मुकतो त्याचं काय? मतलब तुम लोग काम करते हो और निकल जाते हो और भूल जाते हो वो चीज़ अच्छे तरीके से रखने की, पर अगर दूसरा दूसरा जो इंसान वहाँ पे आएगा और अगर उसको गलती से लग गया वो चीज़, ठेचकाळून मतलब उसको उस पत्थर के साथ कुछ लग गया, वो गिर गया उस पत्थर के वजह से, तो उसकी जान भी जा सकती है, असं त्याचं म्हणणं। मतलब ऐसा उसे लगता था निरंजन को। निरंजन पुलावर पोहोचला तेव्हा साडेनऊ वाजून गेले असावेत। मतलब निरंजन जब ब्रिज पे आया था तो नाइन थर्टी हो चुके थे। आता नऊ पन्नासची गाडी येईल। अभी nine fifty, nine point five zero मतलब नाइन थर्टी हो चुके थे और नाइन फिफ्टी, तो नाइन फिफ्टी की एक ट्रेन वहाँ से जाती थी। धाड धाड आवाज़ करत दिमाखात पुलावरून जाई। मतलब धाड धाड ऐसे आवाज़ करके एकदम बहुत ही नखरीली, बहुत ही शान से वो ट्रेन वहाँ पे जाती थी। ही कोकण गाडी किती छान दिसते। मतलब ये कोकण की जो ट्रेन है वो कितनी, कोकण नाम का एक प्लेस है ओके महाराष्ट्र में। सो ये कोकण की जो ट्रेन है वो बहुत किती छान दिसते, मतलब कितनी अच्छी दिखती है। पण दिसते ना दिसते तोच लगेच बोगद्यात शिरते। और मतलब दिखते ही न दिखते वो फटाक से, बोगदा यानी आपको पता है टनल, तो टनल में वो छुप जाती है, मतलब शिरते मतलब एंटर कर जाती है। काय मजा येत असेल नाही गाडीतून जायला, मतलब क्या मज़ा आता होगा ना इस ट्रेन में बैठ के कहाँ पे जाने के लिए। आपणही मोठं झाल्यावर गाडीतून फिरू, मतलब मैं भी जब बड़ा हो जाऊंगा तो इस ट्रेन में घूमूंगा। या विचाराने तो हरळून गेला, हुरळून गेला, मतलब इस थॉट के वजह से वो थोड़ा सा लो हो गया ओके।
तोच त्याचं लक्ष डाव्या बाजूस रुळाखाली पडलेल्या भल्या मोठ्या भगदाडाकडे गेले। तभी उसका ध्यान अचानक से डाव्या, डाव्या मतलब लेफ्ट साइड का जो रूळ, रूळ मतलब पटरी, लेफ्ट साइड की जो पटरी थी, तो वहाँ पे बहुत ही बड़ा एक भगदाड़, भगदाड़ का मतलब होता है होल, एक बहुत ही बड़ा होल पड़ा था वहाँ पे, तो उसका ध्यान उस तरफ खींच मतलब चला गया। हे छिद्र कसलं, मतलब ये होल किसका है? रोज नसतं बुवा, मतलब मैंने रोज मतलब मैंने हर रोज तो उसको नहीं देखा है। असं म्हणत त्याने जवळ जाऊन पाहिलं। और ऐसा बोलते बोलते उसने पास में जाके देखा तो कुणीतरी कॉन्क्रीट फोडून रेल्वे रूळ वेडेवाकडे करून ठेवल्याचे त्याच्या ध्यानी आले। तो उसने देखा कि कंक्रीट का जो पटरी था, ओके, वो किसी ने मतलब जो रेलवे का जो रूळ है, पटरी है, उसको क्या किया था, वेड़े वाकड़े मतलब उसको ट्विस्ट एंड टर्न किया था, ओके। और मतलब जो रेलवे ट्रैक है उसको क्या किया था, बहुत ही गलत तरीके से ट्विस्ट एंड टर्न करके किसी ने किया था, ओके। निरंजनला आश्चर्यच वाटले, मतलब निरंजन बहुत ही चौंक गया ये चीज़ देख के कि या ये रोज़ तो नहीं दिखता, आज अचानक ऐसे कैसे मुझे दिख रहा है। रात्री दोन वाजता शेवटची गाडी इथून जाते, मतलब इस पटरी पे जो सबसे लास्ट गाड़ी होती है वो रात के दो बजे की होती है और जो सुबह की पहली गाड़ी होती है वो नाइन फिफ्टी की होती है, ओके। तो ये बता रहा है निरंजन की रात्री दोन वाजताची शेवटची गाडी इथून जाते, मतलब कल रात लास्ट दो बजे की गाड़ी यहाँ से चली गई होगी। त्यानंतर पहाटेच कोणीतरी हा उपद्व्याप जाणीवपूर्वक केला असावा। तो आज सुबह है ये जो किसी ने काम किया है ट्विस्ट एंड टर्न का, ओके, पटरी के साथ, वो किसी ने जानबूझ के ही किया होगा। उपद्व्याप मतलब ये जो गलत काम है, ओके, तो वो किसी ने जानबूझ के, जाणीवपूर्वक मतलब जानबूझ के ही किया है। आता प्रवाशांनी भरलेली नऊ पन्नासची गाडी येईल। अभी प्रवासी, प्रवासी मतलब जो यात्रेकरू है, ओके, तो प्रवासी मतलब लोगों से भरी जो गाड़ी है नाइन फिफ्टी की वो अभी आ ही जाएगी। निरंजन एकदम सावध झाला, मतलब वो एकदम ही क्या हो गया, टेंशन में आ गया, वो एक्टिव हो गया, ओके, अलर्ट हो गया वो। गाडी आली तर भयंकर अपघात होईल, मतलब अगर अभी ट्रेन आई तो बहुत बड़ा क्या होगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। हे त्याच्या लक्षात आले, ये उसके ध्यान में आ गया। निरंजन नागरिकशास्त्राचा पेपर, देशमुखांकडं जेवणं सारं विसरला। मतलब निरंजन उस टाइम पे उसका सिविक्स का पेपर भूल गया। देशमुख ये नाम के जो व्यक्ति है उनके पास खाने के लिए जाना वो भी वो भूल गया। त्याच्या डोळ्यासमोर धाड धाड आवाज करत येणारी रेल्वे गाडी दिसू लागली और उसके सामने सिर्फ एक ही दिखाई दे रहा था चीज़, वो मतलब धाड़ धाड़ ये आवाज़ के साथ आने वाली ट्रेन।
कानठळ्या बसणारा आवाज आणि लोकांच्या किंकाळ्या कानात घुमू लागल्या। मतलब जब एक्सीडेंट होगा तो लोग जोर जोर से चिल्लाएंगे, तो उनकी जो किंकाळ्या, कानठळ्या, कानठळ्या मतलब कान बंद करने की सिचुएशन आ जाएगी, इतने जोर से लोग चिल्लाएंगे और ये सब आवाज़ उसके कानों में गूंजने लगी। मतलब ये सब वो इमेजिन करने लगा, अगर इसने कुछ अभी नहीं किया तो ये सब उसको फेस करना पड़ेगा ही। किंकाळ्या का मतलब जोर से चिल्लाना। स्टेशन इथून खूप दूर होतं, मतलब स्टेशन यहाँ से बहुत ही दूर था। तीन चार किलोमीटर, मतलब तीन चार किलोमीटर था। तिथपर्यंत सांगायला जायचं तर परीक्षा बुडणार होती। अगर मैं वहाँ तक गया स्टेशन तक तो मेरा एग्ज़ाम मिस हो जाएगा। बुडणार मतलब मिस हो जाएगा। मग नापास, और फिर मैं नापास हो जाऊंगा, मतलब मैं फेल हो जाऊंगा। भडसावळे गुरुजींची मदत बंद, मतलब जो भडसावळे गुरुजी मुझे मदद करते थे एग्ज़ाम में जब मैं फर्स्ट आता था तो वो हेल्प करना मेरी छोड़ देंगे, बंद कर देंगे अगर मैं फर्स्ट नहीं आएगा। शिक्षणही बंद, फिर मेरा एजुकेशन भी बंद हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। रेल्वेने फिरायचं स्वप्न अपुरंच राहणार होतं। मतलब अभी अभी मैंने सोचा था कि इस ट्रेन में मैं बड़ा होके जाऊंगा तो वो मेरा जो सपना है वो अधूरा ही रह जाएगा। परंतु मन मानायला तयार नव्हतं। पर मेरा जो मन था वो तैयार नहीं हो रहा था कि इस सिचुएशन को ऐसे ही छोड़ के एग्ज़ाम के लिए जाना। त्याने क्षणभर विचार केला, मतलब उसने उसने कुछ क्षण विचार किया आणि स्टेशनच्या दिशेने धाव घेतली और वो स्टेशन के तरफ ही जोर जोर से दौड़ना उसने चालू किया। तो स्टेशनात शिरला तेव्हा नऊ पन्नासची गाडी नुकतीच आली होती। जब वो स्टेशन पे गया था तब जस्ट नाइन फिफ्टी की जो वो ट्रेन थी वो उसी स्टेशन पे वो आके रुकी थी। आता पाच मिनिटातच ती सुटणार होती। अभी पाँच मिनट के बाद में ही वो फिर से छूटने वाली थी। निरंजनने धाव धावतच स्टेशन मास्तरांना गाठलं और निरंजन ने भाग भाग के ही स्टेशन मास्टर जो होता है, टीसी जो होता है, ओके, उसको वो अ, मिला। गाठलं मतलब अ, उस, उस, उसने ढूंढा स्टेशन मास्टर को। त्यांना पुलावरच्या खराब झालेल्या रुळाबद्दल सांगितलं और उस अ, मतलब निरंजन ने उस स्टेशन मास्टर को जो ब्रिज पे जो पटरी का जो प्रॉब्लम था, मतलब जो खराब थे जो रूल, जो पटरी खराब हो चुकी थी, उसके बारे में उसने बताया। पण ते त्यांना खरंच वाटेना। पर जो स्टेशन मास्टर था उसको ये चीज़ सच लग ही नहीं रही थी। अखेर निरंजनने निरंजनने आर्जव केली। तो निरंजन ने खूब उनको समझाया, खूब रिक्वेस्ट किया। आर्जव मतलब बहुत रिक्वेस्ट की कि निदान पाहून आल्याशिवाय तरी गाडी सोडू नका, कि आप प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि कम से कम आप पहले देख लीजिए और देख के बिना आप गाड़ी मत छोड़िए इस स्टेशन से, आप कम से कम मेरे साथ चलिए और देखिए। मी खोटं बोलत असेन तर मला पोलिसांच्या ताब्यात द्या। अगर मैं झूठ बोल रहा होऊंगा तो आप मुझे पुलिस के मतलब हवाले कर दीजिए।
एवढं बोलल्यावर स्टेशन मास्तरांनाही त्याच्या बोलण्यात तथ्य वाटू लागलं। और इतना सब सुनने के बाद में पुलिस जो सॉरी जो ट्रेन मास्टर था, स्टेशन मास्टर, उसको थोड़ा सच लगा। तथ्य मतलब सच लगा। उगाच धोका नको म्हणून गाडी थांबवायला सांगून ते पुलाकडे निघाले। मतलब उगाच मतलब न चाहते हुए भी, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई रिस्क नहीं होनी चाहिए, इसके लिए स्टेशन मास्टर ने गाड़ी रुकाने का वहाँ पे आदेश दिया, इशारा दिया और स्टेशन मास्टर और निरंजन दोनों साथ पुलाकडे, पुलाकडे मतलब ब्रिज के यहाँ पे निकल गए। निरंजन ने नेमकी जागा दाखवली और निरंजन ने वो एग्जैक्ट जगह बताई जहाँ पे गड़बड़ हुई थी, रूल्स मतलब जो ट्रेन की पटरी है उसके साथ। फारच भयंकर, कल्पना करता येणार नाही असा भयंकर अपघात झाला असता। इतना रिस्की और मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकते कितना बड़ा एक्सीडेंट हो जाता। स्टेशन मास्तरांनी लगेचच गाडी दीर्घकाळ थांबवण्याचा आदेश दिला। और स्टेशन मास्टर ने वो जब देखा तो स्टेशन मास्टर ने इशारा दिया कि वो गाड़ी जो ट्रेन जो थी वो बहुत टाइम के लिए उसी स्टेशन पे रुकी रहेगी जब तक ये रिपेयर नहीं होता। आणि ते या घटनेचा पंचनामा करायला निघाले। और जब भी कोई क्राइम होता है तो वहाँ पे पंचनामा चालू हो जाता है, इन्वेस्टिगेशन चालू होती है। तो स्टेशन मास्टर और हमारा जो निरंजन लड़का जो है वो सब वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए मतलब सब लोग जमा हो गए। घटनेचं गांभीर्य लक्षात घेऊन जिल्हाधिकारी, जिल्हा पोलीस अधीक्षक, सारे अधिकारी तत्काळ त्या ठिकाणी जमा झाले। मतलब वो घटना इतनी अ, क्या थी, गंभीर थी। गंभीर मतलब बहुत ही सीरियस, ओके। गांभीर्य मतलब उस सिचुएशन का सीरियसनेस समझते हुए कौन कौन वहाँ पे आए, जिलाधिकारी जो जिला संभालता है, district officer, okay, so district officer वहाँ पे आया, जिला पुलिस पुलिस अधीक्षक जो होता है, डिस्ट्रिक्ट पुलिस, तो वो आए और बहुत सारे जो इम्पोर्टेंट अधिकारी थे वहाँ के वो सब तत्काल मतलब कुछ ही क्षणों में वहाँ पे आ गए। पहिली खबर देणारा म्हणून निरंजनलाही थांबावं लागलं। मतलब सबसे ख, पहली खबर ये किसने दी, तो निरंजन ने दी, इसके लिए उसको भी रुकाया गया। एवढा मोठा अपघात त्याच्या चाणाक्षपणामुळे टळला। मतलब इतना बड़ा एक्सीडेंट सिर्फ उसी के क्लेवरनेस के वजह से टल गया, म्हणून त्याचं कौतुकही झालं। इसके लिए उसका बहुत ही कौतुक मतलब उसकी तारीफ की गई। परंतु त्यावेळी निरंजन मात्र दूर एका झाडाखाली बसला होता। पर तभी निरंजन वहाँ पे एक जो पेड़ था उसके नीचे वो बैठा था। तो निराश झाला होता, वो बहुत दुखी था। <clears throat> क्यों दुखी था?
क्योंकि त्याचा नागरिकशास्त्राचा पेपर चुकला होता, क्योंकि उसका सिविक्स का पेपर रह गया था, तो नापास होणार होता और एक पेपर के वजह से, एक पेपर उसने नहीं दिया था, इसके लिए वो फेल होने वाला था। त्याला गुरुजींकडून मिळणाऱ्या साऱ्या सवलती रद्द होणार होत्या। मतलब गुरुजी, उनके टीचर जो भडसावळे गुरुजी थे, तो वो जो भी उसको ट्रीटमेंट दे रहे थे, जो सहूलियत दे रहे थे, वो अभी उसको नहीं मिलने वाली थी। रद्द होणार मतलब क्या कि नहीं मिलने वाली थी। निरंजनच्या जवळ येऊन वार्ताहरांनी त्याचं नाव विचारलं। निरंजन के पास कुछ रिपोर्टर आ गए, वार्ताहर मतलब कुछ रिपोर्टर आ गए और उन्होंने उसका नाम पूछा। फोटोही काढला, मतलब फोटो भी निकाला। निरंजन उदास मनाने घरी परतला और उसके बाद निरंजन हो जो था वो उदास मन के साथ, मतलब दुखी मन के साथ घर पे आ जाता है। दुसऱ्या दिवशीच्या वर्तमानपत्रात निरंजनाची स्तुती फोटोसह छापून आली होती। मतलब दूसरे दिन न्यूज़पेपर में, वर्तमानपत्र मतलब न्यूज़पेपर में निरंजन की तारीफ उसके फ़ोटो के साथ छप के आई थी। भीषण अपघात टाळल्याचं श्रेय त्यालाच देण्यात आलं होतं। मतलब भीषण यानी बहुत ही खतरनाक ऐसे एक्सीडेंट टल गया और उसका पूरा जो श्रेय था, क्रेडिट था, वो उसको दिया गया था न्यूज़पेपर में। त्या दिवशी मावशीच्या घराकडे मोठी मोठी माणसं आली। मतलब उस दिन मौसी के घर पे बहुत बड़े बड़े लोग आए थे। खुद जिल्हाधिकारी आले, मतलब जो खुद जिल्हाधिकारी मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर भी उसके घर पे आए थे। शाळेचे मुख्याध्यापक आणि भडसावळे गुरुजीही आले। मतलब school के जो मुख्याध्यापक यानी प्रिंसिपल, ओके, वो भी आए थे और भडसावळे जो उसके फेवरेट टीचर थे वो भी आए थे। निरंजनने धावत पुढे येऊन गुरुजींचे पाय धरले और निरंजन भाग के आया और उसने सबसे पहले जो भडसावळे गुरुजी उनके पैर छू लिए। रडत रडत तो म्हणाला और रोते रोते उसने कहा, गुरुजी मी नापास होणार, मतलब गुरुजी मैं फेल हो जाऊंगा। माझा कालचा नागरिकशास्त्राचा पेपर बुडला, मतलब मेरा कल सिविक्स का जो पेपर था वो आ, क्या मतलब मिस हो गया। बुडला मतलब मेरा मिस हो गया। <clears throat> देखिए बुडने, बुडने मतलब डूब जाना, पर यहाँ पे पेपर बुडला इसका मतलब होता है पेपर छूट गया, ठीक है। नाही रे बाळा, तू उत्तम नागरिक आहेस। तो उसके जो टीचर थे बेड जो भडसावळे गुरुजी, उन्होंने उसको उसको कहा कि नहीं नहीं बच्चे, तू तो सबसे अच्छा नागरिक है। शेकडो माणसांचा जीव वाचवलास, मतलब बहुत सारे लोगों को, शेकडो मतलब बहुत सारे लोगों का तूने तूने जान बचाई आणि नागरिकशास्त्राच्या खऱ्याखुऱ्या परीक्षेत पास झालास। और वही चीज़ हमें नागरिक शास्त्र मतलब सिविक्स सब्जेक्ट सिखाता है और उस मतलब वही चीज़ तूने रियल लाइफ में अप्लाई की, तुमने अ, मतलब अ, बहुत ही क्लेवरनेस दिखा के क्या किया, अ, जो इतर जो लोग थे, ओके, तो लोगों के बारे में तूने ज़्यादा सोचा, तो तूने तेरा कर्तव्य किया एज अ नागरिक, एज अ सिटीज़न, ओके। तो जो रियल एग्ज़ाम होती है सिविक्स की, उसमें तो तू पास हो गया। तुझं वर्ष कसं वाया जाईल, मतलब तेरा जो ये ईयर है वो कैसे वेस्ट होगा एक पेपर के वजह से। हे बघ, शाळेचे सगळे अधिकारी आले आहेत। मतलब ये देख, school के सभी जो इम्पोर्टेंट अधिकारी है वो यहाँ पे आए हैं। खास बाब म्हणून तुझी नागरिकशास्त्राची परीक्षा उद्या घेतली जाणार आहे। और तू मतलब ये जो चीज़ तूने की है, स्पेशल चीज़, और उसके लिए तेरा जो नागरिक शास्त्र का पेपर जो छूटा था उसका टेस्ट जो है तेरा वो कल लिया जाएगा। जिल्हाधिकाऱ्यांनी तुला सरकारी वसतिगृहात प्रवेश द्यायचं ठरवलं। तो जिल्हाधिकारी मतलब जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है, तो उन्होंने एक डिसीजन लिया है कि तुझे गवर्नमेंट जो हॉस्टल है वहाँ पे तुझे भेजा जाएगा आणि वर वह्या पुस्तकांच्या खर्चासाठी शिष्यवृत्ती मिळणार आहे। और जो बुक्स, नोटबुक और बुक्स का जो भी खर्चा था तो उसके लिए तुझे खास स्कॉलरशिप, शिष्यवृत्ति मतलब तुझे स्कॉलरशिप भी दी जाएगी। आता नको हं तुला वार लावून जेवायला। तो अभी तुझे डेज लगा के किसी के घर पे जाके खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। असं म्हणून गुरुजींनी निरंजनला हृदयाशी धरलं तेव्हा साऱ्यांचेच डोळे पाणावले। और ऐसे कहते ही जो टीचर थे, उसके जो फेवरेट टीचर थे भटसावळे गुरुजी, उन्होंने उसको दिल से लगाया, ओके, और तभी सभी के आँखों में क्या थे, आँसू थे। सो इस तरह से हमारा जो खरा नागरिक है ये चैप्टर ख़त्म हो गया। तो I hope आपको ये चैप्टर, ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी, निरंजन भी अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको वीडियो भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो आपके 10th के जो बच्चे हैं उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। बेल आइकॉन को याद से क्लिक कीजिए ताकि नए वीडियो का आपको नोटिफिकेशन आ जाए। कोई डाउट्स होगा तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए, हिंदी, marathi, इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप कमेंट कीजिए, ओके। मैं वहाँ पे एज़ पॉसिबल एज रिप्लाई देती ही हूँ आपको। सो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।